साथियों, आज भारत जो कुछ हासिल कर रहा है उसके पीछे हमारी Democracy की ताकत है, हमारे Institutions की शक्ति है। दुनिया आज देख रही है कि आज भारत में लोकतांत्रिक तरीके से चुनी गई सरकार निर्णायक फैसले ले रही है और भारत ने दुनिया को दिखाया है Democracy can deliver. बीते वर्षों में भारत ने अनेकों नए Institutions का निर्माण किया है। इंटरनेशनल सोलर अलायंस भारत के नेतृत्व में बना। Coalition for disaster resilient infrastructure CDRI का गठन भारत के नेतृत्व में हुआ। नीति आयोग आज भविष्य के रोड मैप को तय करने में बड़ी भूमिका निभा रहा है। National company law tribunal NCLT देश में कॉरपोरेट गवर्नेंस को मजबूत करने में अहम भूमिका निभा रहा है। जीएसटी काउंसिल की वजह से देश में आधुनिक टैक्स व्यवस्था बनी है। दुनिया आज देख रही है कि कैसे भारत में ज्यादा से ज्यादा लोगों की लोकतांत्रिक भागीदारी बढ़ रही है। देश में कोरोना के बीच भी अनेकों चुनाव हुए, सफलतापूर्वक हुए। ये हमारे Institutions की ताकत है। वैश्विक संकट के बीच आज भारत का अर्थतंत्र मजबूत है, बैंकिंग सिस्टम मजबूत है। ये हमारे Institutions की ताकत है। हमने दूर सुदूर तक कोरोना की वैक्सीन पहुंचाई, 220 करोड़ से अधिक डोज लगवाई। ये हमारे Institutions की ताकत है। मुझे लगता है हमारी Democracy और हमारे डेमोक्रेटिक Institutions पर इसी वजह से ये सफलता ही कुछ लोगों को चुभती है और इसलिए हमले भी हो रहे हैं। लेकिन मुझे विश्वास है इन हमलों के बीच भी भारत अपने लक्ष्यों की तरफ तेजी से आगे बढ़ेगा, अपने लक्ष्यों को प्राप्त करेगा।